हेलो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि आप google photos की सभी फ़ोटोज़ को एक क्लिक में कैसे download कर सकते हो। फ्रेंड, जितनी बार photo हैं यहाँ पर आपको photo वीडियो दिख रही हैं, आप इनको बस एक क्लिक में ही इनको download कर लोगे। कुछ नहीं है, बस इनको सेलेक्ट करना होता है और सेलेक्ट करने के बाद इनको download कैसे करना है और कहाँ से करना है अभी मैं आपको जस्ट बता दूंगा। बट उससे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ दोस्तों, ताकि आपको ये चीज़ बिलीव हो जाए। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर जितने बार photo यहाँ आपको दिख रही हैं और वो भी फोल्डर वाइज, आप भी इनको फोल्डर वाइज सेव कर सकते हो गैलरी पर। फ्रेंड्स, होता कुछ नहीं है, बस google photos से ही मैंने इनको सेव किया है। मैंने मोबाइल से सारी photo मेरी डिलीट हो गई थी, मैंने as a backup google photos पर सारी photo रखा था। मैंने एक क्लिक में ही google photos से सारी photo को download किया, वो भी फोल्डर में। तो दोस्तों, आप कैसे इनको download कर सकते हो, तो उसके लिए आपको photos को ओपन कर लेना है। और फ्रेंड्स, आप देख सकते हो यहाँ पर जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो, सारी photo को सेलेक्ट करते हो, इसी तरह से जिस तरह से मैंने इतनी photo सेलेक्ट की है, इसी तरह से आप सारी photo को सेलेक्ट करोगे। बट दोस्तों, आप यहाँ पर जैसे थ्री लाइन पर क्लिक करते हो, यहाँ पर आपको मूव टू फोल्डर का ऑप्शन नहीं आता है। तो दोस्तों, आपका फ़ोन अपडेट नहीं है, जैसा कि अभी मेरा भी फ़ोन अपडेट नहीं है। अब दोस्तों, मैं फ़ोन को अपडेट करने के बाद अब मैं आपको दिखाता हूं कि कैसे आप इस ऑप्शन को ला सकते हो। तो फ्रेंड्स, जैसे आप इस फ़ोन को अपडेट कर देते हो, मैंने इस फ़ोन को अपडेट कर लिया है। तो दोस्तों, अब जैसे ही इस फ़ोन को अपडेट कर लेते हो तो दोस्तों यहाँ पर अब आपको कुछ नहीं करना होता है, लाइब्रेरी के ऑप्शन पर आपको आना होता है, ठीक है। अब लाइब्रेरी के ऑप्शन पे दोस्तों आपको यहाँ पर इन photos पर क्लिक कर लेना होता है। photos पर आप क्लिक करोगे तो अब आप जितनी photo चाहो, अनलिमिटेड photo, आप इनको सेलेक्ट कर लीजिए। अब इन photo को सारी सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर मूव टू फोल्डर नाम का एक ऑप्शन आ रहा है। अब जैसे आप मूव टू फोल्डर के ऑप्शन पर क्लिक करोगे और यहाँ पर all photos to modify eight photos, तो यहाँ पर अलाउ करोगे तो दोस्तों यहाँ पर ये सारी photos आपके फोल्डर पर मूव होंगी। बट उससे पहले आपको फोल्डर सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा कि आप फोल्डर सेलेक्ट करिए किस फोल्डर पर ये photos आएँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो गैलरी पर हमारे जो फोल्डर होते हैं, इन फोल्डर पे आप किस फोल्डर पर रखना चाहते हो वही फोल्डर यहाँ पर आ रहे हैं सेलेक्ट करने के लिए। तो मैं रखना चाहूँगा बेस्ट, तो आप भी ऐसे कर सकते हो। तो यहाँ पर देख लो थोड़ा प्रॉब्लम आ रही है, प्रॉब्लम भी मूविंग एट आइटम। तो देखो दोस्तों यहाँ पर मेरा इंटरनेट कनेक्शन कम है, आप उसी जगह पर बैठ कर करिए जहाँ पर थोड़ा सा इंटरनेट कनेक्शन सही हो, यानी नेटवर्क सही हो, क्योंकि यहाँ पर डाटा थोड़ा सा लगता है। दोस्तों आपका google photos मात्र ऑपरेट होने के लिए डाटा चाहिए होता है, बट photo मूव करने के लिए आपका एक भी डाटा नहीं चाहिए होता है, बस google photos ओपन रहे इसके लिए डाटा चाहिए होता है। तो इसलिए मेरा थोड़ा प्रॉब्लम आया है, बट आप इनको आसानी से मूव कर सकते हो। ओके, और फ्रेंड एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये ऑप्शन तभी आएगा जब आप अपने फ़ोन को अपडेट कर दोगे। यदि फ़ोन आपका अपडेटेड नहीं है तो आपके इस पर केवल और केवल दोस्तों ऑप्शन आएगा move to lock folders and move to archive. तो दो ही ऑप्शन आएंगे दोस्तों। तो आप मूव टू आर्काइव कर सकते हो या फिर मूव टू लॉक फोल्डर कर सकते हो। यदि आपने मोबाइल को अपडेट नहीं किया है तो अपने मोबाइल को अपडेट कर लीजिए। मोबाइल को अपडेट कर लेते हो तो मूव टू फोल्डर का ऑप्शन आ जाएगा और अपने सारे photos को आप फोल्डर वाइज एक एक जितनी बार photos आप सेलेक्ट करोगे उनको एक फोल्डर में भेज सकते हो। उसके बाद आप ऐसे ही करके कई फोल्डर में अपनी सारी photo को सेलेक्ट कर करके भेज सकते हो। जिस भी फोल्डर में आप चाहोगे उस फोल्डर में आप भेज पाओगे। थैंक यू चैनल विजिट करने के।